नवरात्रि पर निबंध। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं हमारे हिंदू धर्म में माँ दुर्गा की आराधना में मनाए जाने वाले सबसे पवित्र और महत्वपूर्ण त्योहार की, जिसे हम नवरात्रि के नाम से जानते हैं। नवरात्रि का अर्थ है नौ रातें जिनमें माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। इस त्योहार को वर्ष में दो बार देश के विभिन्न हिस्सों में बड़े ही हर्ष व उल्लास से अलग-अलग तरीकों से मनाया जाता है। नवरात्रि का दिन क्यों और किस लिए मनाया जाता है और इसे मनाने का क्या मुख्य कारण है, यह जानने के लिए जो भी छात्र छात्राएं नवरात्रि के उपलक्ष्य में स्कूल या कॉलेज में होने वाली लिखित प्रतियोगिता में भाग लेकर नवरात्रि पर निबंध लिखना चाहते हैं, वह हमारे लेख में दिए गए निबंध के माध्यम से प्रतियोगिता में नवरात्रि के बारे में जानकारी प्राप्त कर बेहतर निबंध तैयार कर सकते हैं। नवरात्रि के अवसर पर निबंध। नवरात्रि, जिसे हम नवरात्र, नवराते आदि नामों से भी जानते हैं, इस त्योहार को भारत के लोग सदियों से माँ दुर्गा के प्रति अपनी भक्ति को दर्शाते हुए उनके नौ रूपों की आराधना करने के लिए मनाते हैं, जिसमें नवरात्रि में नौ दिनों तक पूजा अर्चना कर व्रत रखे जाते हैं। साथ ही धूमधाम से नाच गाने के साथ बुराई पर अच्छाई की जीत के दिन के रूप में याद रखकर लोग इसे एक त्योहार के रूप में मनाते हैं। वर्ष में यह त्योहार दो बार मनाया जाता है, जिसमें पहली नवरात्रि चैत्र मास अप्रैल या मार्च के महीने में और दूसरी shardiya navratri यानी अक्टूबर के महीने में पूरे नौ दिनों तक मनाने के बाद दसवें दिन दशहरे के रूप में मनाया जाता है। नवरात्रि की नौ रातों को पूरी तरह माँ दुर्गा को समर्पित कर लोग पूरी निष्ठा व भक्ति इस त्योहार को मनाते हैं। इस दिन माँ दुर्गा के नौ रूपों का पूजन करते समय दुर्गा सप्तशती का पाठ विशेष रूप से किया जाता है। इन नौ दिनों में किए जाने वाली पूजा में माताओं के नाम कुछ इस प्रकार है। माँ दुर्गा के नौ रूप। शैलपुत्री। नवरात्रि के प्रथम दिन माता दुर्गा के पहले स्वरूप माँ शैलपुत्री की पूजा की जाती है। इनका जन्म शैलपुत्र हिमालय के घर होने से इनका नाम शैलपुत्री पड़ा। इनकी सवारी वृषभ है। माँ शैलपुत्री को सौभाग्य व शांति की देवी भी माना जाता है।
जिनकी आराधना से व्यक्ति को एक प्रकार की सकारात्मक ऊर्जा का अनुभव होता है, जिससे मन में चल रहे विकार दूर हो जाते हैं और उन्हें सुख, यश व कीर्ति प्राप्त होती है। ब्रह्मचारिणी नवरात्रि के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की आराधना की जाती है। ब्रह्मचारिणी का अर्थ होता है तप का आचरण करने वाली। इस दिन माँ की पूजा कर हमें भी एक अच्छे आचरण का चयन करने व जिंदगी में तप कर आगे बढ़कर कामयाब होने की प्रेरणा मिलती है। चंद्रघंटा देवी चंद्रघंटा की पूजा तीसरे दिन की जाती है। इन्हें सुंदरता की प्रतिमूर्ति के साथ साथ शौर्य की देवी के रूप में भी जाना जाता है। देवी के मस्तक पर अर्ध चंद्र धारण करने के कारण इन्हें चंद्र घंटा भी कहा जाता है। इनकी पूजा से हमारे मन में सकारात्मक सोच उत्पन्न होती है और मन से सभी बुरे विचारधाराएं खत्म हो जाती है। कुष्मांडा देवी दुर्गा के चौथे स्वरूप को माँ कूष्मांडा के नाम से जाना जाता है। इन्हें सृष्टि की रचनात्मक देवी माना जाता है। इनकी आराधना से व्यक्ति का मन सिद्धियों में निधियों को प्राप्त करके सभी रोग शोक से दूर हो जाता है तथा जीवन में सुख, समृद्धि आदि को प्राप्त करता है। स्कंदमाता देवी के पांचवें स्वरूप को हम स्कंदमाता के नाम से जानते हैं। यह देवी कार्तिकेय की मां के रूप में जानी जाती है। इनका वाहन सिंह है। देवी को शक्ति का भी प्रतीक माना जाता है, जिनकी आराधना से व्यक्ति के मन व व्यवहार में बेहतर बदलाव आता है। साथ ही इनकी पूजा से भक्तों की सारी इच्छाएं भी पूरी होती है। कात्यायनी नवरात्रि के छठे दिन मां कात्यायनी की आराधना की जाती है। माता के इस स्वरूप को भी शक्ति का प्रतीक माना जाता है और यही वजह है कि इन्हें युद्ध की देवी भी कहा जाता है। इनके पूजन से व्यक्ति को धर्म, मोक्ष की प्राप्ति होती है और उनके मन से भय व रोग शोक दूर हो जाते हैं। कालरात्रि सातवें दिन माता कालरात्रि की पूजा की जाती है। इनके रूप को भयावह माना जाता है। यह दुष्टों व बुराई का सर्वनाश करती है। इनकी कृपा से व्यक्ति के गृह बाधाएं दूर होती है और यह अपने भक्तों की सुरक्षा करती है।
महागौरी नवरात्रि के आठवें दिन हम सभी माता महागौरी की पूजा करते हैं। इनके दिन को अष्टमी के रूप में मनाया जाता है। इनका रंग सफेद होता है और इन्हें बुद्धि व शांति का प्रतीक भी माना जाता है। इनकी उपासना से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। सिद्धिदात्री नवरात्रि के अंतिम दिन माँ सिद्धिदात्री की आराधना की जाती है। इस दिन को नवमी के रूप में मनाया जाता है। देवी सिद्धिदात्री को सभी प्रकार की सिद्धियों को धारण करने वाली देवी माना जाता है। साथ ही इन्हें भगवान शिव की अर्ध शक्ति के रूप में भी जाना जाता है। इनकी कृपा से भक्तों को सिद्धियां प्राप्त होती है और उनके जीवन में सुख शांति बनी रहती है। विभिन्न राज्यों में मनाई जाने वाले नवरात्रि। नवरात्रि का त्योहार पूरे भारतवर्ष में विभिन्न तरीकों से मनाया जाता है, जिसमें माता की पूजा अर्चना कर उनकी आराधना में महिलाएं द्वारा व्रत रखकर माता की पूजा की जाती है और नवे दिन कन्याओं को भोग लगाया जाता है। साथ ही इस समय रामलीला का मंचन भी किया जाता है। यदि हम बात करें बंगाल की तो नवरात्रि के नौ दिनों तक बंगाल में माँ दुर्गा की पूजा हेतु माता के पंडाल सजाए जाते हैं। यहाँ गली व शहरों में पंडालों पर माता की मूर्तियों को स्थापित कर उनकी पूजा धूमधाम से नाच गाने के साथ की जाती है। गुजरात में भी माँ दुर्गा की आराधना बड़ी ही धूमधाम से की जाती है। इस दिन को गुजरात के नागरिक डांडिया व गरबा के साथ नाच गाना करके माता की पूजा अर्चना करते हैं, जिसमें दुर्गा पूजा से पहले गरबा किया जाता है और बाद में डांडिया कर पूरे नौ दिन इस त्योहार को खुशी व उल्लास के साथ मनाया जाता है। तमिलनाडु व कर्नाटक में इस त्योहार के समय माता की छोटी छोटी खिलौने जैसी मूर्तियों के साथ साथ गुड्डे गुड़िया, घोड़े आदि बहुत सी मूर्तियों से बाजारों को सीढ़ी के आकार के मंच पर सजाया जाता है और इनकी पूजा की जाती है। महाराष्ट्र में इस दिन को अयुध कहा जाता है। इस दिन महाराष्ट्र में भी लोग अपने घरों में दीप जलाकर माता की अर्चना करते हैं तथा अष्टमी व नवमी के दिन व्रत कर कंचिका में नौ बालिकाओं को भोग लगाकर अपने व्रत को संपन्न करते हैं। नवरात्रि मनाने की मुख्य कथाएं। दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं, हमारे देश में मनाए जाने वाले सभी त्योहारों के पीछे बहुत सी मुख्य व पौराणिक कथाएं होती हैं।
उनसे सीख लेकर या उस दिन को याद करके हम बहुत से त्योहारों को पूरे भारतवर्ष में मानते हैं। नवरात्रि को मनाने के पीछे भी कुछ महत्वपूर्ण कथाएं हैं जो इससे जुड़ी हुई है, जिनमें सबसे प्रचलित कथा महिषासुर नामक राक्षस व देवी की मानी जाती है, जिसमें पौराणिक कथाओं के अनुसार एक महिषासुर नामक राक्षस हुआ करता था, जिसने अथक और कड़ी तपस्या के बाद ब्रह्मा जी को प्रसन्न करके अमर होने का वरदान मांगा। परंतु संसार में जन्म लेने वाले हर प्राणी को एक दिन इसे छोड़ना ही पड़ता है, इसलिए उसे यह वरदान प्राप्त नहीं हुआ, जिसके बदले उसने अजेय होने का वरदान मांगते हुए यह मांग रखी कि न तो उसे कोई देवता पराजित कर सके और न ही कोई अन्य प्राणी, यदि कोई उसे पराजित कर सके तो वह केवल एक स्त्री हो, जिसका वरदान ब्रह्मा जी ने उसे दे दिया। वरदान प्राप्त होने के बाद उसने देवताओं पर आक्रमण कर उनसे उनका राज्य व अधिकार छीनकर वह सभी प्राणियों पर अत्याचार करने लगा और ऐसा उसने ब्रह्मा जी द्वारा दिए गए वरदान के कारण किया, जिसके चलते कोई भी उसका सामना करने में समर्थ नहीं था। वरदान में मांगे गए वर के दंभ में उसने अपने अत्याचार जारी रखे और साथ ही खुद वो अमर भी समझने लगा। उसकी सोच थी कि भला कोई अबला स्त्री उसे कैसे हरा सकेगी। इस प्रकार और कोई भी उसे चुनौती देने की स्थिति में नहीं था। ऐसी स्थिति को देखते हुए सभी देवताओं ने माता का आह्वान कर उनसे राक्षस के अंत करने की कामना की, जिसके बाद माँ दुर्गा ने महिषासुर से पूरे नौ दिनों तक युद्ध करके देवताओं व अन्य सभी प्राणियों को उसके अत्याचारों से मुक्त किया, जिसके बाद से आज तक हम इस दिन को नवरात्रि के रूप में मनाते हैं। अन्य पौराणिक कथा के अनुसार नवरात्रि को मनाने का एक कारण यह भी माना जाता है कि रामायण के समय में रावण द्वारा सीता जी के हरण के बाद रावण से युद्ध करने से पहले प्रभु श्री राम जी ने माता दुर्गा की पूजा अर्चना कर नौ दिनों तक उनका हवन किया। यह हवन होने वाले युद्ध से पूर्व माता का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए किया गया था, जिसके बाद दसवें दिन राम जी द्वारा रावण का वध कर दिया गया, जिसके बाद से ही हम सभी नवरात्रि के नौ दिन पूरे हो जाने के बाद हर वर्ष रामलीला का आयोजन कर दसवें दिन दशहरे के रूप में रावण के पुतले को जलाकर बुराई पर अच्छाई की जीत के रूप में याद करके इस दिन को बड़ी धूमधाम से मानते हैं।
नवरात्रि से संबंधित प्रश्न उत्तर। navratri 2022 कब है? वर्ष 2022 में पड़ने वाले चैत्र नवरात्रि का त्योहार 2 अप्रैल 2022 से शुरू होकर 11 अप्रैल 2022 तक है। वहीं शारदीय नवरात्रि 26 सितंबर 2022 से शुरू होकर 5 अक्टूबर 2022 तक चलेंगे। 2022 में चैत्र नवरात्रि कब है? चैत्र नवरात्रि 2 अप्रैल से शुरू होकर 11 अप्रैल तक है। नवरात्रि क्यों मनाते हैं? नवरात्रि में आदिशक्ति के सभी देवी स्वरूपों के पूजन का प्रावधान है। ऐसा करने से श्रद्धालुओं को देवी धनधान्य और सौभाग्य प्रदान करती है, जिसके लिए सभी इन दिनों विशेष तौर से देवी पूजन करते हैं। इसके पीछे विभिन्न मान्यताएं और कथाएं हैं, जिसमें देवी और महिषासुर की कथा आती है। साथ ही राम व रावण युद्ध से जुड़ी कथा भी है, जो बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। 2022 में शारदीय नवरात्रि कब है? शारदीय नवरात्रि 2022 26 सितंबर 2022 से शुरू होकर 5 अक्टूबर 2022 तक चलेगी। दोस्तों, यहाँ हमने आपको अपने लेख के माध्यम से नवरात्रि के पावन उत्सव को मनाने व उससे संबंधित सभी जानकारी अपने निबंध में प्रदान करवा दी है और हमें उम्मीद है कि हमारे द्वारा दिए गए नवरात्रि पर निबंध से संबंधित जानकारी आपको आपके विद्यालय व कॉलेज की लेख प्रतियोगिता के लिए बहुत मददगार होगी।